नमो बुद्धाय नमो गुरुब्यो आदर्णिय स्री राष्पतिजी अन्य अतिधिगान देवियो और सज्जनो आप सभी को धम्म चक्रव प्रवर्तन दिवस और अशाड़ पुर्णिमा की बहुत बहुत शुपकामनाएं आज हम गुरु पुर्णिमा भी मनाते हैं और आज के ही दिन भगवान बुद्ध ने बुद्धत्व की प्राप्ति के बाद अपना पहला ग्यान सौंसार को दिया था हमारी यहां कहा गया है जहां ग्यान है वहीं पुर्णिमा है और जब उपदेश करने वाले स्वयम बुद्ध हो तो स्वाभाविक है कि ग्यान संस्कार के कल्यान का परियाय बन जाता है त्याग और तितिक्षा से तपे बुद्ध जब बोलते हैं तो केवल शब्द ही नहीं निकलते बलकी धम्म चक्र का प्रवर्तन होता है इसलिए तब उन्होंने केवल पांच सिश्यों को उपदेश दिया था लेकिन आज पूरी दुनिया में उन शब्दों के अन्याई हैं बुद्ध में आस्था रखने वाले लोग हैं साथिओ शारनात्में बगवान बुद्ध ने पूरे जीवन समय पूरे ज्यान का सुत्र है कि हैं में बताया है उन्होंने कि दुख के बारे में बताया है दुख के कारण के बारे में बताया, ये आश्वासन दिया कि दुखों से जीता जा सकता है, और इस जीत का रास्ता भी बताया, भगवान बुद्ध ने हमें जीवन के लिए अस्टांग सुत्र, आठ मन्त्र दिये, समाधिठी, सम्मा संकल्पो, सम्मा वाचा, सम्मा कमन्तो, सम्मा आजिवो, सम्मा वायामो, सम्मा सती और सम्मा समाधी, सम्यक दृष्टी, सम्यक संकल्प, सम्यक मानी, सम्यक कर्म, सम्यक आजिविका, सम्यक प्रयास, सम्यक मन, सम्यक समाधी यानि मन की एकागरता मन वानी और संकल्प में हमारे कर्मों और प्रयासों में अगर यह संतुलन है तो हम दूखों से निकल कर प्रगती और सुख को हासिल कर सकते हैं यही संतुलन हमें अच्छे समय में हमें लोक कल्याण की प्रेडा देता है और मुश्किल में धायरिय रखने की ताकत देता है साथियों आज कोरोना महामारी के रूप में मानवता के सामने वैसा ही संकट है जब भगवान बुद्ध हमारे लिए और भी प्रासंगिक हो जाते हैं बुद्ध के मार्ग पर चलकर ही बड़ी से बड़ी चुनोती का सामना हम कैसे कर सकते हैं भारत ने यह करके दिखाया है बुद्ध के सम्यक विचार को लेकर आज दुनिया के देश भी एक दुसरे का हाथ थाम रहे हैं एक दुसरे की ताकत बन रहे हैं इस दिशा में इंट्रनेशनल बुद्धिस कन्फेडरेशन का केर विद प्रियर इनिशेटिव यह भी बहुत प्रसौशनिया है साथियों दम्मपद कहता है नहीं वेरेन वेरानी संपन्तिध कुदाचनम अवेरेन चसंपति एस धम्मो सनंततों अर्थात वेर से वेर शांत नहीं होता बलकि वेर अवेर से बड़े मन से प्रेम से शांत होता है त्रासदी के समय में दुनिया ने प्रेम की सवहार की इस शक्ति को महसूस किया है बुद्ध का ये ग्ञान मानवता का ये अनुहव जैसे जैसे समरुद्ध होगा विश्व सफलता और समरुद्धी की नई उचाईयों को छूएगा इसी कामना के साथ एक बार फिल आप सभी को बहुत बहुत बढ़ाई आप स्वस्त रहें और मानवता की सेवा करते रहें धन्यवाद